अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जस्ट फाइव डेज में हम थ्री केजी तक वेट लूज किस तरह कर सकते हैं। आपके पास शॉर्ट टाइम है और आप अपना वजन कम करना चाह रहे हैं, कोई इवेंट आ रहा है, ईद आ रही है या कोई भी फंक्शन है और आप अपना वजन कम करना चाह रहे हैं दिनों में, तो ये dietplan आप सबके लिए है जो अपना वजन दिनों में कम करना चाह रहे हैं। ठीक है, आपका जो वेट है वो फाइव डेज में थ्री केजी तक लूज होगा इस dietplan से, अगर आप सेम टू सेम इसी को फॉलो करेंगे। इस dietplan को आप वन वीक तक कंटिन्यू कर सकते हैं, सेफ है, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। वजन तेजी से कम होता है अगर आप चीट ना करें और सेम इसी डाइट को फॉलो करें। तो आप सब जिन्होंने अपना वजन कम करना है दिनों में, वो एक कॉपी पेंसिल ले लें और साथ साथ आप मेंशन करते रहें कि आपने क्या क्या खाना है। ठीक है, अगर आप मेंशन कर लेंगे तो आपको याद रहेगा और डेली बेसिस पे आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा dietplan को फॉलो करना। तो अक्सर जो है वो dietplan इसीलिए आप लोग फॉलो नहीं कर पाते हैं कि आप लोग भूल जाते हैं। आपके पास रिटर्न में मेंशन होगा कि आपने क्या खाना है, डे टाइम पे, मॉर्निंग टाइम पे क्या पीना है, क्या नहीं खाना, तो आप लोगों के लिए बहुत ईजी होगा। ठीक है, अच्छा, तो इस dietplan से आपको अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे, आपकी स्किन भी ख़राब नहीं होगी, आपका हेयर फॉल भी नहीं होगा और आपका वजन जो है वो तेज़ी से कम होगा। तो इस dietplan के साथ साथ आपने मल्टीविटामिन का यूज़ भी करना है। आप किसी भी ब्रांड के मल्टीविटामिन ले सकती हैं। इसके अलावा जिनको लो बीपी का इशू है, जिनको वीकनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है, उन्होंने इस dietplan में भी थ्री डेट लाजमी खानी है। चाहे आप सुबह खा लें, चाहे आप डे में खा लें, चाहे आप रात में खा लें, लेकिन डेली बेस पे अगर आप तीन खजूरें खा लेंगे, आप लोगों की बॉडी में वीकनेस नहीं होगी, आप फुल डे जो है वो एनर्जेटिक रहेंगे। तो dietplan हम स्टार्ट करेंगे मॉर्निंग ड्रिंक से। सुबह वॉशरूम जाने से पहले आपने मॉर्निंग ड्रिंक ज़रूर पीनी है। उसमें आप ले सकते हैं ज़ीरा वाटर, वन टेबल स्पून आप रात में ही ज़ीरा जो है वो एक ग्लास पानी में भिगो के रख दें, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे पानी, और सुबह आप उसको छान के पी लें। ठीक है, अगर गर्म करना चाहते हैं तो गर्म भी कर सकते हैं और एज it is भी इसको पी सकते हैं। इसके अलावा आप लेमन वाटर भी बना सकते हैं। वन ग्लास आप वाटर लेंगे रूम टेम्परेचर पे या नीम गर्म, लूक वार्म, और उसमें आपने वन लेमन स्क्वीज करके डाल देना है, हाफ नहीं, अगर बड़े साइज में है तो आप हाफ डाल सकते हैं, अगर स्मॉल साइज में है तो आपने फुल लेमन स्क्वीज करके वो डाल देना है। ये आपने एम्प्टी स्टमक पीना है। इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी रहेगी और पूरा दिन जो है वो आप फ्रेश रहेंगे। और ये ड्रिंक जो है वो आपकी बॉडी को एकदम क्लीन कर देगी, आपकी बॉडी के फैट जो है वो भी रिड्यूस करेगी और आपको भूख भी इतनी ज़्यादा नहीं लगेगी। तो मॉर्निंग ड्रिंक के बाद हम ब्रेकफास्ट करेंगे और ब्रेकफास्ट में भी आपको मैं बहुत इजी सिंपल सा दूंगी और ऑप्शंस दूंगी ताकि आप सब लोग इसको फॉलो करके अपना वजन कम कर सकें। पहला ऑप्शन है आप सैंडविच बना सकते हैं, कोई भी सैंडविच बना सकती हैं, लेकिन मेक श्योर उसमें केचप, मायोनीज ये चीज़ें आपने यूज़ नहीं करनी। ठीक है, आप चिकन सैंडविच बना सकती हैं, आप वेजिटेबल सैंडविच बना सकती हैं, आप एग सैंडविच बना सकती हैं। इसके अलावा आपके घर में जो भी सालन बना हुआ है आप वो डाल के उसका सैंडविच भी बना सकती हैं अगर आप कोई चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकती। ठीक है, तो आप ब्रेड, ब्राउन ब्रेड भी ले सकती हैं, आप सिंपल ब्रेड भी ले सकती हैं। ब्रेड के आपने टू स्लाइस ही यूज़ करने हैं।
सेकेंड ऑप्शन है ब्रेकफास्ट की, आप ऑमलेट बना लें, टू एग का आप ऑमलेट बना लें, साथ में आप वन या टू ब्रेड के स्लाइस ले सकती हैं। ऑप्शनल है, आप ब्राउन भी ले सकती हैं या फिर जो नॉर्मली घर में अवेलेबल होती है वो ब्रेड भी आप ले सकती हैं। और ब्रेकफास्ट की थर्ड ऑप्शन है आप टू बॉयल एग ले लें और साथ में जो है वो वन एप्पल ले लें मीडियम साइज़ का। ये सारे जो ब्रेकफास्ट मैंने आपको बताए हैं इसके साथ आप लोगों ने ग्रीन टी का यूज़ करना है तो आपका वज़न तेज़ी से कम होगा। अगर आप चाह रहे हैं कि नहीं हम नहीं छोड़ सकते मिल्क टी, तो फिर जो है वो आपका वज़न इतनी तेज़ी से कम नहीं होगा। अगर मैं आपको कह देती हूँ कि आप मिल्क टी जो है विदाउट शुगर ले लें, लेकिन मुझे पता है कि काफ़ी लोगों ने उसमें शुगर ऐड ज़रूर करनी है, क्योंकि शुगर के बगैर तो मिल्क टी का फ़ायदा ही नहीं है। तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि आपने ग्रीन टी का यूज़ ही करना है, one cup simple green tea, उसमें भी आपने शुगर ऐड नहीं करनी। काफ़ी लोग जो है वो मिस्टेक करते हैं, ग्रीन टी या कैवे बनाते हुए भी शुगर ऐड करते हैं, तो आप लोगों ने शुगर ऐड नहीं करनी। अगर अगर आपको टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा तो आप उसमें हनी ऐड कर सकती हैं, लेकिन आप लोगों ने मिल्क टी यूज़ नहीं करनी। ब्रेकफास्ट करने के दो से तीन घंटों के बीच में अगर आपको भूख लगती है तो आप मिड मॉर्निंग स्नैक ले सकते हैं, जिसमें आप कोई भी फ्रूट ले सकती हैं, कोई भी, ठीक है। आप एप्पल भी ले सकती हैं, आप बनाना भी ले सकती हैं, जो फ्रूट भी आपके पास अवेलेबल है, गुआवा है वो भी आप ले सकती हैं। तो अभी जो हम मिड मॉर्निंग स्नैक लेंगे तो उसके बाद भी हमने वन ग्लास पानी ज़रूर पीना है, ठीक है। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पियेंगे आपकी भूख का लेवल भी कम होगा, आपका पेट फुल रहेगा और आपका वेट लूज ईजी होगा। तो आप लोगों ने पानी को बिल्कुल भी नहीं भूलना, जितना ज़्यादा आप पानी पियेंगे आपके लिए उतना ईजी होगा इस dietplan को फॉलो करना, बल्कि हर dietplan को फॉलो करना। तो दिन के तकरीबन दो बजे हम लंच करेंगे और लंच में फर्स्ट ऑप्शन मैं दूंगी बीन का सैलड, रेड बीन ही आपने यूज़ करने हैं, उसमें आप योगर्ट डाल सकती हैं या फिर आप खूब सारी वेजिटेबल डाल के उसका एक सैलड बना के वो खा सकती हैं, वन बाउल। सेकेंड ऑप्शन है आप वेजिटेबल सैलड ले लें और साथ में पनीर ले लें, पनीर का जो सैलड होता है आप वो भी यूज़ कर सकती हैं। थर्ड ऑप्शन है आप दाल बना लें, पतली सी दाल बना लें, उसमें टू कुकम्बर डाल दें, टू टमाटो डाल दें, थोड़े से प्याज डाल दें, आप वो स्पून से खा सकती हैं, इससे आपका पेट फुल रहेगा। अगर आप ये ऑप्शन भी नहीं लेना चाह रही हैं तो आप हाफ रोटी ले सकती हैं और साथ में सब्ज़ी ले सकती हैं। सब्ज़ी जो है वो ऑयल फ्री होनी चाहिए और हाफ रोटी से ज़्यादा आपने यूज़ नहीं करनी, और इंडियन जो है वो वन चपाती ले सकती हैं। इसके बाद हम इवनिंग टी की बात करेंगे। समर आ चुका है तो इवनिंग टी में मैं आपको बोलूँगी कि आप two glass chia seed drink पियेंगे, दो ग्लास। आपने इवनिंग में दो ग्लास लाजमी चिया सीड ड्रिंक पीने हैं। चिया सीड ले लें, तुख मलंगा ले लें या बेजल सीड ले लें, जो भी अवेलेबल हैं आप इन तीनों में से कोई भी ले सकती हैं। अगर आप दो ग्लास बना रही हैं तो आप टू टेबल स्पून लेंगी, अगर आप वन ग्लास बना रही हैं तो वन टेबल स्पून लेंगी। तो यहाँ पे इवनिंग ड्रिंक में आपने टू ग्लास चिया सीड लेने हैं, ठीक है, उसमें लेमन स्क्वीज कर लें, कोई आपने उसमें शुगर ऐड नहीं करनी, सॉल्ट ऐड नहीं करना, लेमन डाल सकती हैं आप, हनी डाल सकती हैं। तो ये दो ग्लास आप इवनिंग में ज़रूर पिएगा।
इसके अलावा आप किसी भी सब्ज़ी का जूस बना के पी सकती हैं वन ग्लास। अगर आप फ्रूट अफोर्ड कर सकती हैं तो आप फ्रूट का जूस भी बना सकती हैं। अच्छा, इवनिंग के टाइम पे ना भूख बहुत ज़्यादा लगती है, तो उस टाइम पे बिस्किट खाने का दिल करता है, अक्सर जो है वो मीठा खाने का दिल करता है। तो कोशिश करें उस टाइम पे आपने दो ग्लास पानी पी लेना, एक तो आपका पेट फुल हो जाएगा। तो मीठे की क्रेविंग के लिए आप थ्री डेट्स का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा डार्क चॉकलेट भी आप यूज़ कर सकती हैं, मिल्क चॉकलेट नहीं, जो डार्क चॉकलेट होती है वो भी आप यूज़ कर सकती हैं। इसके अलावा आप आलमंड खाएंगी तो आपकी भूख जो है वो भी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएगी। तो आप 10 से 12 आलमंड भी खा सकती हैं। आप किशमिश रेजन्स जो होती हैं वो भी आप खा सकती हैं, ठीक है। तो मीठे की क्रेविंग होगी शाम के टाइम पे, आप थ्री डेट्स का यूज़ कर सकती हैं, साथ आलमंड यूज़ कर सकती हैं। और इसके अलावा आप डार्क चॉकलेट भी यूज़ कर सकती हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी डिनर के बारे में। तो डिनर हमने कोशिश करनी है कि आठ बजे से पहले पहले हो, ठीक है। अगर आप लेट डिनर करेंगे तो फिर आप भूल जाएं कि आपका वज़न कम होगा। काफ़ी लोगों का वज़न इसी वजह से कम नहीं होता कि वो डिनर बहुत ज़्यादा लेट करते हैं। बेशक आपका स्लीपिंग टाइम लेट है, लेकिन डिनर जो है वो आपका आठ बजे तक फिनिश हो जाना चाहिए और आपने सोना जो है वो ग्यारह बजे से पहले पहले है, ठीक है। आपने नींद भी लेनी है, वो भी आठ घंटों की लेनी है और रात की लेनी है, तो आपका वज़न कम होगा। काफ़ी लोग जो है वो नींद के मामले में भी मिस्टेक करते हैं कि पूरी रात जागते हैं और सुबह के टाइम सो जाते हैं, तो उनका वज़न कम नहीं होता, उनका वज़न भी स्टक हो जाता है। ये भी एक बड़ी वजह है वज़न कम ना होने की। तो वज़न कम करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपने रात की नींद लेनी है, वो भी आठ घंटे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको डिनर बताऊंगी। डिनर में भी मैं आपको इजी ऑप्शन देने वाली हूँ। डिनर में आप चिकन का सूप बना सकती हैं। जो लोग चिकन नहीं खाते हैं वो वेजिटेबल सूप भी बना सकती हैं। इसके अलावा आप दाल जो है उसका सूप भी बना सकती हैं। इसके अलावा सेकेंड ऑप्शन है, आप पपाया का एक बाउल ले सकती हैं थ्री हंड्रेड ग्राम तक, ठीक है, वो आप खा सकती हैं डिनर में। तो डिनर करने के आधे घंटे बाद आप नाइट टी लेंगे। नाइट टी में आप सौंफ अजवाइन की टी ले सकते हैं या सिर्फ सौंफ की टी ले सकते हैं या जस्ट आप ग्रीन टी का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन आपने एक कप ज़रूर यूज़ करनी है। इससे आपका वेट जो है वो इजी रिड्यूस होगा। सुबह के टाइम जब आप उठेंगे आपकी बॉडी बहुत लाइट फील करेगी और वाकई में ही आपका वज़न कम होता हुआ आपको नज़र आएगा। अच्छा जी, तो इस dietplan के साथ जो चीज़ें आपने अवॉइड करनी है वो भी आप सुन लें। अगर आप ये चीज़ें अवॉइड नहीं करेंगे तो गारंटी नहीं है कि आपका वज़न कम होगा, ठीक है। तो आपने सबसे पहले जो अवॉइड करनी है वो तली हुई चीज़ें करनी है, फास्ट फूड करना है, ऑयली चीज़ें करनी है। जितनी भी ऑयली तली हुई चीज़ें होती हैं इसमें कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं, तो इसीलिए आपको अवॉइड करने को बोला जाता है कि इसको ना खाएं, क्योंकि अगर आप ये खाएंगे तो वो कैलोरीज जो है वो आपकी बॉडी पे फैट बना देंगी और वो वज़न कम नहीं होगा। अपनी बॉडी के फैट कम करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा workout करना पड़ेगा और आपको कैलोरीज ख़त्म करनी पड़ेंगी, जिसके लिए आपको बहुत हैवी जो है वो एक्सरसाइजेज और workout करना पड़ेगा। तो इसलिए आप लोगों ने मस्ट ये चीज़ें अवॉइड करनी है। इसके अलावा वाइट शुगर का यूज़ भी आपने बिल्कुल भी नहीं करना। कोशिश करें अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए वाइट शुगर निकाल दें। तो वाइट शुगर की जगह आप ब्राउन शुगर का यूज़ कर सकती हैं और मीठे की क्रेविंग के लिए आप डेट्स का यूज़ कर सकती हैं, आप डार्क चॉकलेट का यूज़ कर सकती हैं, आप ड्राई फ्रूट का यूज़ कर सकती हैं। इसके अलावा आठ ग्लास पानी आपने डेली ज़रूर पीना है। जो पानी का ग्लास है वो इतना नहीं हो। काफ़ी लोग कहते हैं हम पंद्रह ग्लास पी लेते हैं, लेकिन उनका जो ग्लास होता है वो इतना सा होता है, तो ये ग्लास नहीं होता, आपने इतना ग्लास लेना है जो 250 ml का हो, ठीक है। तो इससे आपकी स्किन फ्रेश रहेगी, आपका वेट लूज इजी होगा। तो पानी को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं भूलना। जब आपको ज़्यादा भूख लगती है उस टाइम पे आप एक से दो ग्लास पानी पी लें। इसके अलावा वज़न कम करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप स्ट्रेस फ्री रहेंगे, बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना, खुश होके हैप्पी होके अपना dietplan फॉलो करें और अपना वज़न कम करके दिखाएं। और इस dietplan के साथ साथ आपने 30 टू 40 मिनट वॉक ज़रूर करनी है। आप घर के काम भी करें, आप एक्टिव भी रहें और वॉक करें। जितना आप चलें फिरेंगी आपकी बॉडी पे जो ऑलरेडी फैट जमे हुए हैं वो बर्न होंगे, ठीक है। अगर आप तेज़ी से अपना वज़न कम करना चाह रही हैं, यानी पाँच दिनों में तीन किलो तक वज़न कम करना चाह रही हैं, तो आपने तेज़ तेज़ वॉक ज़रूर करनी है, कम से कम थर्टी मिनट। तो ये आज का dietplan था, काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट थी, तो आप लोग भी इसको फॉलो करके दिनों में अपना वज़न कम कर सकते हैं। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।